नमस्कार, आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम जो साझेदारी वाले अध्याय है, साझेदारी का सामान्य परिचय, नए साझेदार का प्रवेश और साझेदार का अवकाश ग्रहण या मृत्यु पर जो लेखांकन के कुछ छोटे प्रश्न हैं जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, उन प्रश्नों को आज की क्लास में हम करेंगे। तो आज की क्लास आप पूरी अटेंड करें, पूरा वीडियो देखें ताकि जो प्रश्न करवाए जा रहे हैं वो आपके अच्छे तरीके से समझ में आ जाए, किसी भी प्रकार की दिक्कत है, परेशानी वो आपके प्रश्नों के हल में नहीं रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के कुछ प्रश्न। देखिए, पहला प्रश्न है कि ए, बी व सी फर्म ने वर्ष के दौरान बीस हज़ार का लाभ कमाया, जिसे साझेदारों में दो एक एक के अनुपात में विभाजित कर दिया गया, जबकि यह एक दो दो के अनुपात में होना चाहिए था। इसके सुधार हेतु जनरल प्रविष्टि दीजिए। देखिए, ए बी सी एक फर्म में साझेदार हैं, उन्होंने बीस हज़ार रुपये का लाभ कमाया, जो साझेदारों में दो एक एक के अनुपात में बांट दिया, जबकि बांटना था एक अनुपात दो अनुपात दो के अनुपात में। तो इसके सुधार हेतु जनरल प्रविष्टि हमें करनी है। देखिए, इसके संबंध में मैंने पहले एक क्लास लगाई है, वीडियो बनाया था, जिसमें साझेदारी के जो खाते बंद होने के बाद में उसमें समायोजन किस प्रकार से करते हैं, तो उसके बारे में पूरा बताया गया है, तो वो आप वीडियो ज़रूर देखिए। उसका लिंक है वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस प्रश्न का हल कैसे होगा वो चलिए देखते हैं, मैं बताता हूँ आपको। देखिए, इसके लिए हम एक विश्लेषण तालिका बनाएंगे। विश्लेषण तालिका आपके सामने बनाई हुई है, तो जितने साझेदार हैं उन सब के हम कॉलम बना देंगे और प्रत्येक का डेबिट क्रेडिट का कॉलम होगा और जो लास्ट का कॉलम होगा वो फर्म का होगा। फर्म में भी डेबिट और क्रेडिट का कॉलम बना देंगे। अब इसमें किस प्रकार से हमें लेखा करना है, देखिए यदि साझेदार को कुछ देना है तो वो साझेदार के क्रेडिट साइड में लिख देंगे, और साझेदार से यदि कुछ वसूल करना है जो हमने दे दिया और नहीं देना था और वो वसूल करना है तो वो साझेदार के डेबिट साइड में हम लिख देंगे। ठीक है, तो साझेदारों को हमने जो लाभ है वो दो एक एक में दिया, जो नहीं देना था तो वो वापस वसूल करेंगे तो उसको तो डेबिट साइड में लिखेंगे, और साझेदारों को जो लाभ है वो एक अनुपात दो अनुपात दो में देना था तो वो क्रेडिट साइड में हम लिखेंगे। देखिए, मैंने जो तालिका बना रखी है उसमें प्रॉफिट इन दो अनुपात एक अनुपात एक, तो ये गलत दे दिया था, इसको वापस वसूल करेंगे तो बीस हज़ार को जब बांटते हैं तो ए के डेबिट में दस हज़ार, बी के डेबिट में पाँच हज़ार, सी के डेबिट में पाँच हज़ार, टोटल बीस हज़ार फर्म के क्रेडिट में। अब देना किस अनुपात में था, तो देना था एक अनुपात दो अनुपात दो में, तो प्रॉफिट बांटेंगे तो ये साझेदारों के क्रेडिट साइड में हम लिखेंगे तो ए के क्रेडिट में चार हज़ार, बी के क्रेडिट में आठ हज़ार, सी के क्रेडिट में आठ हज़ार और फर्म के डेबिट में बीस हज़ार रुपये। ठीक है, ये हमने लिखा कर दिया, जोड़ लगा दी सबकी। अब देखिए, इसके लिए जो समायोजन प्रविष्टि होती है वो होती है gaining partners capital account debit to sacrificing partners capital account, यानी जो जिस साझेदार ने अधिक राशि प्राप्त की है उसको हम डेबिट कर देंगे और जिस साझेदार ने कम राशि प्राप्त की है उसे हम क्रेडिट कर देंगे। अब इस विश्लेषण तालिका में जब फाइनल एडजस्टमेंट हम करेंगे तो ए बी और सी, इनमें देखिए कि जिस पक्ष की जोड़ ज़्यादा है तो अंतर वह उस पक्ष के नीचे लिख देंगे। तो ए के डेबिट की जोड़ दस हज़ार और क्रेडिट की चार हज़ार, तो अंतर छः हज़ार ए के डेबिट में लिख दिया। बी के डेबिट में पाँच हज़ार, क्रेडिट में तीन हज़ार, तो अंतर है वो क्रेडिट में तीन हज़ार लिख दिया। इसी तरीके से सी के डेबिट में पाँच हज़ार और क्रेडिट में आठ हज़ार, तो अंतर ज़्यादा वाली राशि के नीचे हमने तीन हज़ार रुपये लिख दिया। दूसरा तरीका यह है कि मैंने जैसे आपको कहा कि जिस साझेदार को ज़्यादा राशि मिली है उसको डेबिट करेंगे। अब ए को चार हज़ार रुपये मिलने चाहिए थे, हमने दस हज़ार रुपये दे दिए, तो कितने ज़्यादा दे दिए, छः हज़ार रुपये, तो ए को डेबिट करेंगे छः हज़ार रुपये से। बी को आठ हज़ार रुपये मिलने चाहिए थे क्रेडिट साइड में देखिए, और दे हमने दिए पाँच हज़ार, तो कितने कम दिए, तीन हज़ार कम दिए, तो बी को क्रेडिट करेंगे तीन हज़ार रुपये से। सी को आठ हज़ार रुपये मिलने चाहिए थे, हमने दिए पाँच हज़ार, कितने कम दिए, तीन हज़ार, तो सी को भी क्रेडिट करेंगे। तो इसके लिए जो जनरल प्रविष्टि बनेगी वो होगी A's capital account debit to B's capital to C's capital. A के सामने छः हज़ार, बी के सामने तीन हज़ार और सी के सामने तीन हज़ार। नरेशन होगा एडजस्टमेंट ऑफ प्रॉफिट मेड। तो ये प्रविष्टि आपको जब बनानी है तो आप जनरल का प्रारूप बनाकर ही बनाएंगे, ठीक है। दूसरा जो सवाल है वो है कि एक फर्म के दो साझेदार है, राकेश व अशोक। राकेश प्रत्येक माह की प्रथम तारीख को दो हज़ार रुपये तथा अशोक प्रत्येक माह की अंतिम तिथि को चार हज़ार रुपये वर्ष पर्यंत आहरण करते हैं, यानी पूरे साल आहरण करते हैं। आहरण पर बारह प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज लगाया जाता है, तो आहरण पर ब्याज की गणना कीजिए। देखिए आहरण पर ब्याज की गणना के लिए मैं आपको बता देता हूं कि जब आहरण महीने की प्रथम तारीख को पर, और पूरे बारह महीने किया जाता है तो साढ़े छः माह का ब्याज हम लगाते हैं, और महीने के बीच में आहरण किया जाता है, बारह महीने किया जाता है या वर्ष के दौरान आहरण किया जाता है तो हम छः महीने का ब्याज लगाते हैं, और महीने की अंतिम तारीख को लगातार बारह महीने आहरण किया जाता है तो हम साढ़े पाँच महीने का ब्याज लगाते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए किस प्रकार से इसका हल होगा। देखिए राकेश है वो दो हज़ार रुपये मासिक आहरण करता है, तो बारह महीने का राकेश का आहरण हो गया चौबीस हज़ार रुपये। और आहरण पर ब्याज हम निकालेंगे तो प्रथम तारीख को राकेश आहरण करता है तो इस पर साढ़े छः माह का ब्याज लगेगा। कितना? साढ़े छः माह का। तो आहरण पर ब्याज बराबर चौबीस हज़ार गुणा आहरण पर ब्याज की दर है बारह प्रतिशत, तो बारह बटा सौ गुणा छः पॉइंट पाँच बटा बारह, हल करने पर आगे पंद्रह सौ साठ रुपये। इसी प्रकार अशोक है वो चार हज़ार रुपये मासिक आहरण करता है, तो अशोक का आहरण हो गया बारह चौके अड़तालीस हज़ार रुपये, ठीक है। अशोक है वो महीने के अंतिम तारीख को आहरण करता है तो इसका ब्याज होगा वो साढ़े पाँच माह का होगा। कितना होगा? साढ़े पाँच माह का। तो आहरण पर ब्याज बराबर अड़तालीस हज़ार गुणा बारह बटा सौ गुणा पाँच पॉइंट पाँच बटा बारह, हल करने पर आ गया छब्बीस सौ चालीस रुपये। इस प्रकार से हम आहरण का ब्याज निकालेंगे।
अगला जो प्रश्न है कि पी क्यू तथा आर की पूंजी क्रम से चालीस हज़ार, तीस हज़ार और बीस हज़ार रुपये है। वर्ष 2020 के लिए उन्हें पूंजी राशियों पर 10 प्रतिशत वार्षिक दर से की जगह 12 प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज दिया गया। सुधार हेतु समायोजन प्रविष्टि कीजिए। देखिए अब ऊपर जो हमने समायोजन प्रविष्टि वाला प्रश्न किया था सेम उसी तरीके का प्रश्न है। साझेदारों को देना था 10 परसेंट की दर से ब्याज, हमने दे दिया 12 परसेंट की दर से ब्याज। ठीक है, तो जो गलत दे दिया उसको डेबिट में लिख देंगे, जो देना है उसको क्रेडिट साइड में हम लिख देंगे। इसको देखिए हल कैसे करेंगे। ये विश्लेषण तालिका हमने बना दी, पी क्यू आर सबका डेबिट क्रेडिट हमने लिख के ये तालिका बना दी, फर्म का लिख दिया। अब हमने 12 परसेंट की दर से दे दिया, जो नहीं देना था तो उसको हम डेबिट साइड में लिखेंगे क्योंकि वसूल करना है। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 12 परसेंट, तो सबका निकालेंगे कितनी कितनी है कैपिटल देख लेते हैं। पूंजी है वो चालीस तीस बीस है, तो चालीस हज़ार का बारह परसेंट अड़तालीस सौ, डेबिट साइड में क्यू के तीस हज़ार का बारह परसेंट बारह तीन छत्तीस सौ और आर का हो गया चौबीस सौ रुपये, जोड़ हो गए दस हज़ार आठ सौ फर्म के क्रेडिट साइड में। ठीक है, और इस प्रकार से हमें देना कितना था, देना था दस परसेंट, तो वो क्रेडिट साइड में आना चाहिए। तो interest on capital ten percent, चालीस हज़ार का दस परसेंट चार हज़ार, क्यू का तीन हज़ार और आर का बीस हज़ार का दस परसेंट दो हज़ार रुपये, जोड़ आ गई नौ हज़ार फर्म के डेबिट साइड में। जोड़ लगा देंगे, जोड़ आ गई अड़तालीस सौ, चार हज़ार, छत्तीस सौ, तीन हज़ार, चौबीस सौ, दो हज़ार, नौ हज़ार, दस हज़ार आठ सौ। देखिए कि हमें तो जो ब्याज देना था वो नौ हज़ार ही देना था, लेकिन हमने ब्याज कितना दे दिया, ज़्यादा दे दिया, दस हज़ार आठ सौ दे दिया। तो दस हज़ार आठ सौ इनसे वापस जब प्राप्त होगा तो वो लाभ होगा, और लाभ है वो सभी साझेदारों में बराबर अनुपात में हम बांट देंगे। तो दस हज़ार आठ सौ में से नौ हज़ार गए तो अट्ठारह सौ रुपये बच गए अंतर के। कितने बच गए? अठारह सौ रुपये। तो अट्ठारह सौ रुपये सभी साझेदारों को मिलेंगे, तो साझेदारों के क्रेडिट साइड में लिखे जाएंगे। अभी मैंने जैसे बताया कि साझेदारों को कुछ राशि देनी है तो वो साझेदारों को क्रेडिट साइड में, और कुछ राशि वसूल करनी है तो वो डेबिट साइड में लिखनी है। तो अट्ठारह सौ रुपये प्रॉफिट हुआ है, तो पी क्यू आर को बराबर अनुपात में हम देंगे, तो प्रॉफिट इन एक अनुपात एक अनुपात एक, तो पी के क्रेडिट में छः सौ, क्यू के क्रेडिट में छः सौ और आर के क्रेडिट में छः सौ और फर्म के डेबिट में अट्ठारह सौ रुपये। फिर जोड़ लगाएंगे, जोड़ आगे पी की डेबिट की अड़तालीस सौ, क्रेडिट की छियालीस सौ, क्यू की छत्तीस सौ छत्तीस सौ, आर की चौबीस सौ छब्बीस सौ और फर्म की दस हज़ार आठ सौ दस हज़ार आठ सौ। ठीक है, अब मैंने इस फाइनल एडजस्टमेंट के समय आपको बताया है कि जिस पक्ष की जोड़ ज़्यादा है, राशि ज़्यादा है, अंतर है, वो उसके नीचे लिख देंगे। तो पी में देखिए डेबिट में अड़तालीस सौ रुपये और क्रेडिट में छियालीस रुपये, तो अंतर दो सौ रुपये अड़तालीस सौ के नीचे लिख दिए। क्यू में बराबर है तो कोई अंतर आएगा नहीं। आर में देखते हैं तो डेबिट के जोड़ चौबीस सौ रुपये और क्रेडिट के छब्बीस सौ रुपये, तो दो सौ अंतर है वो आर के क्रेडिट साइड में हमने लिख दिया। और इसके लिए क्या पार्ट एंट्री बनती है कि Gaining partners capital account debit to sacrificing partners capital account, यानी जिस साझेदार ने अधिक राशि प्राप्त किया उसको डेबिट और जिस साझेदार ने कम राशि प्राप्त किया उसको क्रेडिट। तो इसकी जनरल प्रविष्टि बनेगी P's capital account debit to R's capital account दो सौ रुपये, एडजस्टमेंट मेड। ठीक है, ये हो गया तीसरा प्रश्न। चौथा प्रश्न है कि ए बी व सी पाँच अनुपात तीन अनुपात दो के अनुपात में लाभ हानि बांटते हुए साझेदार है। एक फर्म सी फर्म को न्यूनतम एक लाख बीस हजार कमाने की गारंटी देता है। ठीक बात है कोई नहीं, लेकिन सी फर्म के लिए केवल अस्सी हजार रुपये ही अर्जित करता है। फर्म द्वारा कमाया गया लाभ दो लाख रुपए साझेदारों में लाभ के बंटवारे हेतु लाभ हानि नियोजन खाता बनाइए। देखिए कि जो गारंटी है वो साझेदार फर्म को दे सकता है या फर्म साझेदार को दे सकती है, लेकिन इस प्रश्न में सी ने न्यूनतम एक लाख बीस हजार कमाने की फर्म को गारंटी दी है, लेकिन सी का लाभ हुआ है वो अस्सी हजार रुपये हुआ है, तो सी है वो चालीस हजार रुपये फर्म को देगा। ठीक है, और जो लाभ होगा वो ए बी सी में पाँच अनुपात तीन अनुपात दो के अनुपात में हम बांटेंगे। तो जो profit and loss appropriation account बनेगा वो देखिए कैसा बनेगा। देखिए profit and loss appropriation account हमारे पास लाभ कितना है, तो by profit and loss net profit दो लाख रुपए। ठीक है, सी ने गारंटी दी कि एक लाख बीस हज़ार रुपये कमा के दूँगा, लेकिन अस्सी हज़ार रुपये ही कमा पाया, तो सी चालीस हज़ार रुपये देगा, तो बाई सीज कैपिटल अकाउंट चालीस हज़ार रुपये। ठीक है, अब जो दो लाख चालीस हज़ार रुपये है वो इन दिन तीनों के बीच में किस अनुपात में हमें बांटने हैं देख लेते हैं। पाँच अनुपात तीन अनुपात दो में बांटने हैं, तो जब दो लाख चालीस हज़ार रुपये को हम बांटेंगे तो टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट ए के एक लाख बीस हज़ार रुपये, बी के बहत्तर हज़ार रुपये और सी के अड़तालीस और अड़तालीस हज़ार रुपये जोड़ होगी दो लाख चालीस हज़ार रुपये हमने बांट दिए और बन गया profit and loss appropriation account. अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि ए बी व सी साझेदार है, चार अनुपात तीन अनुपात एक के अनुपात में लाभ विभाजन करते हैं। बी अवकाश ग्रहण करता है और अपने लाभ के भाग को इक्यासी सौ में बेच देता है। ए द्वारा इसके लिए छत्तीस सौ व सी द्वारा पैंतालीस सौ रुपये दिए जाते हैं। नया लाभ विभाजन अनुपात व फायदे का अनुपात ज्ञात करें। देखिए ए बी सी साझेदार थे चार अनुपात तीन अनुपात एक में। बी अवकाश ग्रहण करता है, बी अपने लाभ के भाग को इक्यासी सौ में बेच देता है, जिसके लिए ए ने छत्तीस सौ और बी ने पैंतालीस सौ रुपये दिए। ठीक है, तो फायदे का अनुपात तो सीधा ये कि ए और बी सी का है वो छत्तीस सौ अनुपात पैंतालीस हो जाएगा। अब नया लाभ विभाजन अनुपात कैसा निकलेगा वो देखते हैं। चलिए देखिए फायदे का अनुपात तो हो गया एक अनुपात सी का छत्तीस सौ अनुपात पैंतालीस सौ, हमने हल करने पर आ गया चार अनुपात पाँच। ठीक है, तो चार अनुपात आ गया पाँच फायदे का अनुपात, और अवकाश ग्रहण करने वाला साझेदार है बी, तो बी का हिस्सा है वो है तीन बटा आठ। क्यों? क्योंकि अनुपात था वो चार अनुपात तीन अनुपात एक है। तो, तो बी का जो हिस्सा है तीन बटा आठ, वो ए और सी का जो फायदे का अनुपात है उसमें हम ए और सी प्राप्त करेंगे। तो ए का फायदा देखिए तीन बटा आठ गुणा चार बटा नौ बराबर बारह बटा बहत्तर, और सी का फायदा हो गया तीन बटा आठ गुणा पाँच बटा नौ बराबर पंद्रह बटा बहत्तर। ठीक है, तो चार अनुपात पाँच वो तो है फायदे का अनुपात। अब ए का फायदा कितना हुआ है, तो ए ने बी का तीन बटा आठ हिस्से का चार बटा नौ प्राप्त किया तो बारह बटा बहत्तर हिस्सा प्राप्त कर लिया, और सी का फायदा है वो तीन बटा आठ गुणा पाँच बटा नौ बराबर पंद्रह बटा बहत्तर हो गया। ये दोनों का आ गया फायदा। अब नए अनुपात का सूत्र होता है पुराना अनुपात प्लस फायदे का अनुपात। क्या होता है? पुराना अनुपात प्लस फायदे का अनुपात। तो ए का नया अनुपात हो गया चार बटा आठ। क्यों? क्योंकि ए का पुराना अनुपात था चार बटा आठ प्लस फायदा हो गया ए का बारह बटा बहत्तर, हल करने पर आ गया अड़तालीस बटा बहत्तर। ठीक है, आपको हल करना तो हल करना है, इसमें लघुत्तम लेंगे, लघुत्तम बहत्तर आ गया, बहत्तर करने के बाद हल करने पर आ गया अड़तालीस बटा बहत्तर। सी का जो नया अनुपात है वो कैसे निकलेगा? सी का पुराना अनुपात है एक बटा आठ प्लस सी का फायदा है ऊपर हुआ पंद्रह बटा बहत्तर, तो हल करने पर लघुत्तम आया बहत्तर, बहत्तर के बाद में इसको हल किया तो राशि आ गई चौबीस बटा बहत्तर। तो ए व सी का नया अनुपात हो गया अड़तालीस अनुपात चौबीस, हल करने पर आ गया दो अनुपात एक। ठीक है, तो ए और सी का फायदे का अनुपात तो आ गया चार अनुपात पाँच और ए और सी का नया अनुपात है दो अनुपात एक हल करने पर। देखिए जो साझेदार के अवकाश ग्रहण या मृत्यु वाले अध्याय में हम बात करते हैं तो जो ख्याति का लेखांकन है, नए अनुपात का लेखांकन है, नया लाभ विभाजन अनुपात कैसे निकालते हैं, तो इसके लिए मैंने पहले क्लास लगा रखी है, उसका वीडियो आप देख सकते हैं, उसमें बहुत सारे प्रश्नों को विस्तृत रूप से समझाया गया है, तो उसमें आपके सारे जो डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे। उसका लिंक है वो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं, क्लास अटेंड कर सकते हैं। देखिए अगला प्रश्न, लास्ट वाला, लास्ट वाला प्रश्न है कि ए बी व सी एक फर्म में साझेदार है जो दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में लाभ विभाजन करते हैं। सी अवकाश ग्रहण कर लेता है। फर्म की ख्याति का मूल्यांकन पैंतालीस हजार रुपये पर किया गया। लेखा पुस्तकों में ख्याति खाता सत्ताईस हजार रुपये पर दिखाया गया। ख्याति के लिए आवश्यक प्रविष्टियां कीजिए। देखिए ए बी सी है वो दो तीन चार के अनुपात में लाभ विभाजन करते हैं। सी अवकाश ग्रहण करता है तो सी का हिस्सा कितना है? सी का हिस्सा हो गया तीन और दो पाँच चार नौ, चार बटा नौ हिस्सा।
ठीक है। अब फर्म की ख्याति का मूल्यांकन है वो पैंतालीस हजार रुपये पर किया गया है, तो हम सी का पहले ख्याति में हिस्सा निकालेंगे, वो तो हो गई बात की बात। पहले लेखा पुस्तकों में ख्याति कितनी दिखाई है, सत्ताईस हजार रुपये दिखाई गए, तो वो सब पुराने साझेदारों में अपलिखित की जाएगी। सबसे पहले सत्ताईस हजार को अपलिखित करेंगे, उसके बाद में सी की ख्याति में हिस्सा निकालेंगे, हिस्सा निकालने के बाद में जो पुराने साझेदार शेष रहे साझेदार है उनको लाभ या फायदे के अनुपात में हम बांटेंगे, ठीक है ना। तो इसके लिए देखिए प्रविष्टि क्या होगी। देखिए सबसे पहले जो सत्ताईस हज़ार रुपये उसको अपलिखित करने की हम प्रविष्टि करते हैं, तो A's capital account debit, B's capital account debit, C's capital account debit to goodwill account. तो सत्ताईस हज़ार रुपये को उनके लाभ विभाजन अनुपात में हम बांट देते हैं, तो लाभ विभाजन अनुपात उनका था दो अनुपात तीन अनुपात चार। तो हल करने पर एज कैपिटल छः हज़ार, बीज कैपिटल नौ हज़ार, सीज कैपिटल बारह हज़ार, सत्ताईस हज़ार रुपये। नरेशन आ गया goodwill राइट ऑफ। देखिए प्रारूप मैंने जर्नल का नहीं बना रखा है, आप जर्नल का प्रारूप बनाकर हल करेंगे, ठीक है। अब क्या फर्म की ख्याति वर्किंग नोट नीचे मैंने लिखा है कि फर्म की ख्याति का मूल्यांकन पैंतालीस हज़ार पर किया गया, सी का ख्याति में हिस्सा आ गया पैंतालीस हज़ार गुणा चार बटा नौ बराबर बीस हज़ार रुपये। अब जो बीस हज़ार रुपये सी की ख्याति है वो पुराने साझेदारों में जो शेष रहे साझेदारों हैं उनके पूंजी खातों के माध्यम से हम समायोजित करते हैं। देखिए जब साझेदार अवकाश ग्रहण करता है या साझेदार की मृत्यु होती है तो ख्याति का समायोजन है वो साझेदारों के पूंजी खातों के माध्यम से ही किया जाता है और उसके लिए प्रविष्टि क्या बनती है, शेष रहे साझेदारों का पूंजी खाता डेबिट टू अवकाश या मृत साझेदार का पूंजी खाता। तो यहाँ पर शेष कौन रहे, ए और बी रहा, तो A's capital account debit, B's capital account debit to अवकाश ग्रहण करने वाला साझेदार कौन हो गया, सी हो गया, तो टू सीज कैपिटल अकाउंट, तो सी के सामने बीस हज़ार रुपये और बीस हज़ार रुपये को जो शेष रहे साझेदार है वो लाभ या फायदे के अनुपात में बांटेंगे, लाभ प्राप्ति अनुपात या फायदे के अनुपात में बांटेंगे। तो इनका जो पहले अनुपात था वो था दो अनुपात तीन अनुपात चार, तो सी का हटा देते हैं चार, तो ए और बी का अनुपात रहेगा वो रहेगा दो अनुपात तीन। तो दो अनुपात तीन में बीस हज़ार को जब बांटते हैं तो ए का आठ हज़ार रुपये और बी का बारह हज़ार रुपये। इस प्रकार से हम ख्याति का लेखांकन साझेदार के अवकाश ग्रहण के समय करते हैं। तो मैंने एक चीज़ आपको बताई कि जब साझेदार अवकाश ग्रहण करता है या साझेदार की मृत्यु होती है तो ख्याति का लेखांकन साझेदारों के पूंजी खातों के माध्यम से किया जाता है और प्रविष्टि होती है शेष रहे साझेदारों का पूंजी खाता डेबिट टू अवकाश या मृत साझेदार का पूंजी खाता क्रेडिट। और जो ख्याति है मृत अवकाश साझेदार की वो बाकी रहे साझेदार है उनके लाभ प्राप्ति या फायदे के अनुपात में हम डेबिट करेंगे। तो इस संबंध में देखिए जो साझेदार के अवकाश ग्रहण या मृत्यु वाले अध्याय के जो प्रश्न है उसमें नया लाभ विभाजन अनुपात है, ख्याति का लेखांकन किस प्रकार से हम करते हैं, या साझेदार के लेखा वर्ष के मध्य मृत्यु हो जाती है तो किस प्रकार से लाभ लाभ निकालते हैं। तो ये सभी जो प्रश्न है उनके लिए मैंने पीछे क्लास लगाई है, वीडियो बने हुए हैं, प्ले लिस्ट में आप जाके देख सकते हैं, सभी सारे वीडियो बने हुए हैं। तो उसका लिंक भी नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं और प्रश्नों को हल कर सकते हैं, बेहतर तरीके से सीख सकते हैं कि, कि किस प्रकार से प्रश्नों को हल किया जाता है। तो आशा करता हूँ कि आज ये जो प्रश्न मैंने करवाए हैं वो आप सभी के समझ में आए हैं। और यदि आपको किसी भी प्रश्न में कोई डाउट है, कोई भी प्रकार की दिक्कत है, किसी भी टॉपिक में कोई दिक्कत है, तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। ये वीडियो आप अपने साथियों के साथ भी ज़्यादा शेयर करें ताकि उन लोगों को भी फ़ायदा हो सके, अच्छी तैयारी हो सके उन लोगों की और अच्छे अंक प्राप्त कर सके। धन्यवाद।